और कुछ जो पहचान करते हैं जूता चाट के, तो आज कुछ लोग ऐसे भी आ गए हैं।
हम्म हम्म
तो हमारा पहचान कैसे आया है, किसी छिपा हुआ नहीं, तो ये सारा चीज़ अपना अनुभव से आता है।
मतलब कुछ लोग होते हैं कि बकरी पालन मतलब बकरी के लाइफ साइकिल में क्या क्या होता है, कैसे बच्चा देती है, ये एक चीज़ हो गया, ये तो सभी बताते हैं।
हम्म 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 जी।
लेकिन सुधीर सर ने पैसा कमाने का तरीका सिखाया।
हम्म हम्म
कि अरे उजला क्या है यार, दही चिपका है कि मक्खन चिपका है, क्या है? उजला दखी मक्खन कुछ नहीं है, समझिए कि उसके पेट के अंदर कीड़ा है।
दोस्तों नमस्कार, Goat Farming के क्लासेस में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। और आ, हमारे साथ जुड़ चुके हैं फिर से एक बार सुधीर सर, जिनका हम ग्रैंड वेलकम करते हैं। सर स्वागत है।
आपका भी स्वागत है हमारे ट्रेनिंग के प्रैक्टिकल सेशन में, आपका भी स्वागत है।
जी। और ये जो प्रैक्टिकल सेशन है, मैं बार बार कहता हूं कि अंतिम दिन में होता है, महीने में दो बार यहाँ पे पांच दिवसीय कार्यक्रम होता है। सुधीर सर की जागरूकता अभियान चलती है जो देशव्यापी है, जिसमें बकरी पालन से संबंधित बहुत सारी जानकारी दी जाती है और अंतिम दिन बकरियों को यहाँ पर दिखा के प्रैक्टिकल किया जाता है, बहुत सारी चीजें उसमें सिखाई जाती हैं और उसी दिन सर से मुलाकात होती है। और जब जब सर से मुलाकात होती है तो किसी ना किसी टॉपिक पर ज़रूर चर्चा होता है। वो टॉपिक आपके होते हैं, आपके सुझाव से वो हम प्रश्न पूछते हैं। तो आज की जो आ, सुधीर सर से एक सवाल होगा वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीडियो को अंत तक देखिएगा। वो है आज पेट के कीड़े के ऊपर, जो बकरियों के अंदर और बाहर पेट के कीड़े होते हैं, जिसको हम लोग इंग्लिश में डीवॉर्मिंग बोलते हैं। सर आज डीवॉर्मिंग पे आपसे ज़रूर राय लेना चाहेंगे, क्योंकि हमारे बहुत सारे ऐसे किसान हैं उनकी बकरियां ग्रसित रहती हैं, तो कैसे उसका इलाज हो, कैसे पहचान हो, इस विषय पे आपसे आज बहुत सारी जानकारी लेना है।
देखिए पवन जी, डीवॉर्मिंग एक बीमारी नहीं है, डीवॉर्मिंग एक प्रक्रिया है कि बकरी के शरीर के अंदर यानी कि पेट में या शरीर के ऊपर जो कीड़ा लग चुका है उसके मारने को प्रक्रिया को डीवॉर्मिंग बोलते हैं।
अच्छा। अच्छा।
हाँ, लेकिन बकरी पालन में डीवॉर्मिंग का बहुत बड़ा रोल है। रोल इस रूप में है कि हम लोग तो खाना खाते हैं तो हाथ धो लेते हैं, बर्तन धो लेते हैं, खाना पका कर खिलाते हैं, पका कर खिला खाते हैं या खिलाते हैं, तो खाना में बैक्टीरिया वायरस रहने का चांसेस बहुत कम रहता है।
हम्म हम्म।
लेकिन बकरी खाना हम लोग उसको पका कर नहीं खिलाते हैं, जो गंदा पड़ा हुआ है उसे वो खाती है, तो उसके पेट के अंदर काफ़ी कीड़ा होने के चांसेस रहता है।
हम्म
दूसरा चीज़, छोटा बच्चा यदि बकरी का दूध पी रहा है तो जहाँ ज़्यादा संख्या में बकरी है तो बकरी के थन को कोई धोते नहीं है, तो बकरी तो बैठ रही है गंदे स्थान पर, मलमूत्र भी है, झाड़ू मार दिए हैं लेकिन मलमूत्र तो वहाँ लगा हुआ है।
हम्म हम्म।
तो जब बच्चा दूध पी रहा है तो थन के माध्यम से उसके पेट में गंदगी और ज़्यादा जा रहा है, तो बच्चा में कीड़ा और ज़्यादा होता है।
तो जब कीड़ा ज़्यादा होता है तो होता क्या है कि जो भी खाना आप दे रहे हैं बकरी को या उसके बच्चा को दे रहे हैं, तो खाना का जो सार तत्व है, ऐसा नहीं खाना, जैसे घास खाई उसका सार तत्व बना, पचाने के बाद उसको कीड़ा खाना शुरू कर देता है, ब्लड कुछ, कुछ कीड़ा चूसना शुरू कर देता है।
हम्म हम्म। हम्म।
तो शरीर में होता है क्या, जब खाना का सार तत्व ही वो खा गया या ब्लड ही चूस लिया, तो हमारे शरीर के अंदर फिर जो एनर्जी मिलना चाहिए था बकरी, बकरी को, वो एनर्जी नहीं मिल पाता है।
हम्म हम्म।
या ऐसे भी समझ सकते हैं, समझाने के दृष्टिकोण से बोल रहे हैं कि हमारे शरीर के अंदर या बकरी के शरीर के अंदर, सबके शरीर के अंदर एक पावर हाउस होता है, और पावर हाउस को एनर्जी मिलेगा तभी पावर जनरेट होगा।
हम्म।
जब पावर हाउस को ही सही एनर्जी नहीं मिलेगा क्योंकि कीड़ा खा गया, तो शरीर के अंदर जो भी छोटा-छोटा पार्ट्स है या आप अंग बोल सकते हैं, किताबी भाषा में ऊतक बोलते हैं, चाहे जो भी बोलते हैं, हम तो देहाती आदमी, उसको सही ढंग से पावर नहीं मिलेगा तो शरीर का, बकरी का शरीर का सारा अंग सुचारू ढंग से काम नहीं करेगा।
जी। जी। हम्म। जी।
जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर यदि ऊपर से ही बिजली का वोल्टेज डाउन रहता है, ठीक, तो हमारे घर में बिजली का जो भी उपकरण है अच्छा काम नहीं करता है।
हम्म। हम्म हम्म। नहीं करेगा।
उसी तरह बकरी के शरीर के अंदर भी जो पावर हाउस है वहां से पावर का सप्लाई कम होगा तो कोई भी अंग सही ढंग से काम करेगा। जब सही ढंग से काम नहीं करेगा तो मालूम चला कि दूध वाला जो अंग है दूध उत्पादन अच्छा से नहीं कर रहा है। जो अंग सेक्स के लिए उत्तरदायी होता है, हीट में लाने के लिए होता है, बच्चा ठहरा उस अच्छा से काम नहीं करेगा तो बकरी हीट में नहीं आएगी।
हम्म। जी।
या हो सकता है बच्चा न ठहरे या ठहर गया तो एबॉर्शन भी होने का चांस रहेगा, या मांस वृद्धि नहीं बढ़ेगा।
हम्म हम्म।
तो ये सब समस्या आना शुरू हो जाता है।
जी।
इसीलिए डीवॉर्मिंग कराना बहुत जरूरी है, यानी कि कीड़ा को मारना जरूरी होता है।
जी।
यही मेन महत्व है। और जो लोग ऐसा नहीं करते हैं तो जरूर इसको आप करें। यदि बकरी पालन में आप सफल होना चाह रहे हैं तो। थोड़ा देर पहले आप पूछ रहे हैं कैसे पहचानेंगे, कैसे पहचानेंगे बकरी के शरीर में कीड़ा लग चुका है।
हम्म हम्म।
तो इसका एक मोटा मोटी हम पहचान बता रहे हैं अपने अनुभव के आधार पर। पेट के अंदर का,
हम्म।
जब भी आपको फार्म में घूम रहे हैं, भेलाड़ी पर नजर आए कि उजला उजला कुछ उस पर चिप-, चिपका हुआ है कि अरे उजला क्या है यार, दही चिपका है कि मक्खन चिपका है, क्या है उजला, देखे मक्खन कुछ नहीं है, समझिए कि उसके पेट के अंदर कीड़ा है।
हम्म हम्म।
उजला रहे दूर से भी नजर आ, नजर आ जाएगा दूर से भी।
जी।
या भेलाड़ी के ऊपर लाल लाल धब्बा नजर आए, समझ लीजिए कि उसके पेट के अंदर कीड़ा है।
हम्म।
या कभी कभी ऐसा भी हो सकता है, व्यूअर लोग भी देखे होंगे या ये लोग भी देखे होंगे गांव में, बकरी मैगनी की और वो डायरेक्ट जमीन पर नहीं गिरता है, ऐसे गिरा और हवा में लटक गया, इसके ऊपर भी एक लटका हुआ है, लसलसा पदार्थ से चिपका हुआ रहता है, इसका मतलब है कि उसके पेट में कीड़ा लग चुका है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। अच्छा। जी।
बकरी गाय के गोबर जैसा लेटरिन करे, बदबू रहे, इसका मतलब कि भी उसके पेट में कीड़ा लग चुका है।
हम्म।
तो ये सब लक्षण आप जैसे ही पहचाने चाहिए क्या कि अपने डॉक्टर के संपर्क में आकर उचित दवाई लें और उसका निवारण करें।
जी।
जैसे हम तो जो जो सबसे मेन मेन है उसका नाम जैसे हम बता रहे हैं, जो अपने फार्म पर रखते हैं, अल्बोमार सबसे फेमस है, पानाकुर डेढ़ सौ एम जी का फेनबेंडाजोल का है जिसको गर्भवती को देते हैं, फिर आपका नीलजान भी है, बैंडिकाइंड प्लस है, बहुत सारा डिवॉर्मर है।
हम्म, हम्म। अच्छा, अच्छा। जी।
तो इसका यूज, लेकिन कोई भी चीज़ आप डॉक्टर से पूछ कर कीजिएगा, गलत डोज दीजिएगा तो आपको गलत रिजल्ट मिलेगा।
कर सकते जी। और सही कहा सर ने, डीवॉर्मिंग एक प्रोसेस है और डीवॉर्मिंग की इस प्रोसेस में सर ये तो है कि सारी चीज़ों पर तो एक साथ हम लागू नहीं कर सकते हैं। बच्चों के लिए कुछ अलग होगा, गाभिन बकरियों के लिए कुछ अलग होगा, बकरियों के लिए कुछ अलग होगा, क्योंकि इन, इन सब चीज़ें की अल, दवा जो चलाने की होगी वो तो मेरे ख्याल से अलग-अलग।
नहीं, जो नहीं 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 अलग अलग दवा नहीं है, सिर्फ गर्भवती के लिए अलग है, स्पेशल जो है वो देते हैं।
हम्म। हम्म।
बॉडी वेट के अनुसार चलता है, अगर वजन कम है तो डोज कम रहता है।
हम्म। पहली बार कब ज़रूरत पड़ता है इस चीज़ को करने की? अगर मान लीजिए कि, कि कोई किसी के पास बकरी ने बच्चे दिए तो ये कब फील होता है कि किया जाए?
पहली बार देखिए, फील ऐसे जब भी हो जाए तो देना चाहिए, लेकिन जनरली हम लोग 25 दिन 26 दिन का जब बच्चा होता है तो उसको पहली बार कीड़ा की दवाई दे देते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन साथ ही साथ एक चीज़ ध्यान देना होता है, कोई भी कीड़ा तो एक जंतु ही है, जीवे है।
हम्म, हम्म, हम्म।
जीव को मारने के लिए क्या करा जाएगा, या तो गोली मारिएगा चाहे बम मारिएगा। गोली बम मारिएगा तो बकरियां मर जाएगी, मरेगी ना, वो एक थैले के अंदर है तो उसको जहर देते हैं।
हम्म। जी। हम्म।
भले ही हम देहाती भाषा यूज कर रहे हैं, किताब क्या बोलता है उसका मतलब नहीं है, हम आपको समझाने के लिए बोल रहे हैं, व्यूअर समझ सकते हैं।
हम्म। जी, जी। हम्म।
तो जीव किस चीज़ से मरेगा, जहर से मरेगा, तो उसको एक संतुलित मात्रा में जहर देते हैं।
हम्म।
बकरी का शरीर बड़ा है तो बकरी विशेष फर्क नहीं पड़ेगा, कीड़ा छोटा है उसके लिए जो मात्रा दिया जाता है कीड़ा मर जाता है, बकरी पर असर नहीं पड़ेगा।
हम्म, हम्म।
लेकिन साथ ही साथ सबके शरीर में, चाहे बकरी रहे चाहे इंसान रहे, कुछ दोस्त कीड़ा भी होता है।
हम्म। हम्म।
हम देहाती भाषा कीड़ा शब्द बोल रहे हैं, जैसे कि हमारे पेट में लैक्टोबैसिलस नाम का एक कीड़ा है, यदि वो न रहेगा तो हमारा सारा भूखे खत्म हो जाएगा।
जी। हम्म।
तो बकरी के भी पेट में कुछ दोस्त कीड़ा है जो कि उसके पाचन क्रिया में सहायक होता है। तो जब आप जहर डाले उसके पेट में तो जहर दोस्त और दुश्मन पहचानेगा? यहाँ हम बम चलाएंगे तो कौन दोस्त है कौन दुश्मन पहचानेगा? जहर भी नहीं पहचानता है।
हम्म, हम्म।
तो दुश्मन कीड़ा के साथ साथ नहीं, खराब कीड़ा के साथ साथ जो हमारा दोस्त कीड़ा भी है उसको भी वो डैमेज कर देता है और पाचन शक्ति कमजोर हो जाता है उसके वजह से।
हम्म, हम्म।
तो कभी भी जब कीड़ा की दवाई देते हैं तो इस वजह से, चूंकि अब हम जान गए हैं कि क्या कारण है, अब पाचन शक्ति कमजोर होना ही होना है, तो कम से कम आठ दस दिन तक लिवर टॉनिक जरूर चला देते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म।
और जो लोग इस चीज़ को नहीं जानते हैं उनको पता ही नहीं कि लिवर टॉनिक का क्या महत्व है, क्यों चलाना चाहिए।
जी।
तो लोग करता क्या है ना कि कीड़ा की दवाई दे दिया, लिवर टॉनिक चलेबे नहीं किया, तो बकरी और दुबली होने लगती है, क्योंकि उसका तो भूख खत्म हो गया है।
हम्म।
यदि ओवर डोज आप दे दिए हैं, ज़्यादा डोज मात्रा से ज़्यादा दे दिए हैं, तो वहाँ पर भी समस्या आएगा कि दोस्त कीड़ा ज़्यादा मात्रा में मर गया तो पाचन शक्ति और ज़्यादा खराब हो गया।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो मेरा अपना व्यक्तिगत अनुभव कि बड़ा बकरी तो कुछ बर्दाश्त कर भी लेती है, लेकिन छोटा बच्चा जो है वो बर्दाश्त नहीं कर पाता है और धीरे धीरे कमज़ोर होकर और कमज़ोर फास्ट होने लगता है और मर भी जाता है।
हम्म। हम्म।
इसीलिए उचित डोज क्या होगा, बॉडी वेट क्या है, ये सब आपको जानकारी रखना चाहिए।
हम्म।
और डॉक्टर से मिलिए, जैसे बॉडी वेट इतना है, डॉक्टर से सर इतना वजन है कितना देंगे, वो सलाह लेकर ही दीजिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
तो DEWORMING को अपने बकरी पालन में एकदम रूटीन वर्क के तहत इसको शामिल कीजिए, तब आप बकरी पालन में सफल हो जाइएगा।
हम्म, हम्म। और DEWORMING की प्रक्रिया के बाद सर वो लीवर टॉनिक वाली जो बात आपने बताई, तो वो क्या कंटिन्यू रखना है?
आठ दस दिन तक कम से कम आठ दस दिन तक जरूर देना चाहिए। और कभी भी कीड़े की दवाई दें तो खाली पेटे दें और उसके दो घंटा बाद ही कुछ भी दें, तब ज़्यादा अच्छा रहता है।
हम्म, हम्म। और एक थोड़ा सा सवाल जो था छूट गया था, वो गाभिन बकरियों के संदर्भ में क्या सावधानियां रखनी है वो बता दें।
देखिए, गाभिन बकरी के संदर्भ में जैसे दवा तो बहुत तरह का है, साल्ट उसको बोल सकते हैं, उसमें फेनबेंडाजोल ही एक ऐसा है जो कि गाभिन को दे सकते हैं, बाकी और कोई नहीं दे सकते हैं।
हम्म। हम्म।
हाँ हाँ, यही यही सावधानी बरतना है।
अच्छा, ये सावधानी रख
इसलिए हम बार बार बोलते हैं कि ये सब चीज़ डॉक्टर से पूछिए, क्योंकि बॉडी वेट जाके बताइएगा तब डॉक्टर बताएंगे हाँ इतना बॉडी वेट है तो इतना डोज दो, वो डॉक्टर ने बताएंगे।
जी। हम्म।
कुछ लोग क्या करते हैं, देखा देखी यूट्यूब पर देख लिए या दुकान वाला से पूछ लिए, सही डोज पता है नहीं, लाए पिला दिए। कहीं कहीं तो ऐसा भी हम केस देखे हैं, गांव में गए हैं तब देखे कि अलमो मार के शीशी लाए, बकरी का बच्चा है, सात के जी वजन है, अच्छा बड़ा बकरी को एक बोतल पिला, छोटा शीशी था आधा बोतल पिला दिए, मर गई।
हम्म।
तो आप बॉडी वेट कम से कम जरूर पता कीजिए। और डॉक्टर तो आजकल ब्लॉक में भी हैं, पंचायत लेवल पर भी हो गए हैं, उनसे आप सलाह लीजिए, बिना सलाह के काम न कीजिए, ज़्यादा अच्छा रहेगा।
हम्म। जी। बहुत बहुत शुक्रिया सर। और वक्त आ गया है थोड़ा सा जो बकरी पालन के क्षेत्र में उभरते हुए सितारे भविष्य के जो हैं हमारे सामने खड़े हैं, उनसे बारी बारी से हम परिचय करने की कोशिश करते हैं। सर क्या नाम हुआ आपका?
जी मेरा नाम नीतीश कुमार है। नवादा ज़िले के मननपुर गांव से हूँ।
अच्छा।
रजौली प्रखंड है मेरा और अंधरवारी पंचायत है।
अच्छा, पढ़ते हैं अभी?
जी। जी बी ए पार्ट वन में हूँ।
अच्छा, चलिए तो अभी अ, क्या बकरी पालन में अ, कुछ फार्म वगैरह खोलने की सोच रहे हैं इसलिए ट्रेनिंग लिया?
जी बिजनेस के लिए या पैसा कमाने के लिए फार्म को खोलना चाह रहा हूँ और मैं पाँच दस दस पंद्रह बकरियाँ रख रखे भी हूँ।
हम्म। हम्म। अच्छा, है भी आपके पास?
जी मेरे पास है भी।
अच्छा।
और तो बकरी पालन करते करते सर का वीडियो मैंने पहले देखते थे।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो देखने के बाद हमें कुछ ना कुछ ऐसा लग रहा था कि वीडियो सही चीज़ नहीं है।
हम्म। हम्म।
वीडियो से कुछ कुछ मोटा मोटी चीज़ समझ में आ रहा था कि डीवॉर्मिंग क्या करे या तो फिर बकरी ऐसा क्यों हो रहा है।
हम्म।
फिर भी कुछ ना कुछ ऐसा आप एक चीज़ सही चीज़ जानिएगा कि कुछ ना कुछ या तो वीडियो को देख कर के हमें मेरे अनुसार से हम जितना दिन का अनुभव है मेरे अनुसार से कि वीडियो पे देख कर के बकरी पालन नहीं करना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि सर के वीडियो देखते हुए भी बकरी पालन कर रहे थे तो हमारे फार्म में बहुत सा समस्या आ रहा था।
हम्म।
जैसे वज़न नहीं बढ़ना, ग्रोथ नहीं बढ़ रहा था सही से, और ऐसी बहुत सी समस्या हैं।
हम्म।
तो हमारे सभी व्यूअर को कहना चाहता हूँ, सभी भाइयों को कहना चाहता हूँ कि एक बार सुधीर सर के पास या कोई सर जहाँ भी अच्छा लगे, लेकिन सुधीर सर के पास ट्रेनिंग लेना बहुत ज़रूरी है।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म। बहुत बहुत शुक्रिया। एक्सपीरियंसेस लेना इसलिए ज़रूरी होता है कि जो क्या सोचते हैं लोग बकरी पालन में, बहुत सारे लोग कंफ्यूजन में रहते हैं, भाई क्या करना है, प्रशिक्षण लेना है नहीं लेना है। तो अभी आप इनकी बातें सुन रहे थे। आपका क्या नाम हुआ सर?
कुलेंद्र यादव।
अच्छा, आप क्या करते हैं?
वैसे तो किसानी है, हलवाई के भी काम करते हैं, पर बकरी फार्म में आने का बहुत बहुत काम करते हैं सर।
अच्छा। अच्छा। अच्छा, मिठाई की दुकान है या फिर काम करते हैं?
जी सर।
काम करते हैं। वाह, कहाँ पे मिट आप बनाते हैं?
हाँ, वैसे तो हरियाणा में काम करते थे, प्राइवेट ही जॉब है, लेकिन अब सुधीर सर के वीडियो देख करके बहुत ही वो हुआ।
हरियाणा में। अच्छा, चलिए बहुत बढ़िया।
तो और वैसे भी हमारे घर पे मतलब बीस पच्चीस बकरियां हैं और सर जी के वीडियो देख कर बहुत ही प्रेरित हुए और बहुत सीखने का मिला।
वाह। हम्म। प्रेरित हुए, अच्छे से समझ में आया?
हाँ जी सर, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट में हंड्रेड परसेंट देंगे।
बहुत बढ़िया। आपका क्या नाम हुआ सर?
राजा बाबू,
कहाँ से आए हैं राजा बाबू?
समस्तीपुर।
समस्तीपुर से आए हैं। चलिए, कुछ शर्मीले लग रहे हैं आप। सर आपका नाम?
मेरा नाम एजाज अहमद हुआ।
हम्म।
मेरा ग्राम परसिया कोचस रोहतास डिस्ट्रिक्ट से हूँ।
हम्म। अच्छा।
तो मैं सर का वीडियो देख के प्रेरित हुआ और मैं बाहर रहता था, मैं विदेश में रहता था।
हम्म।
दस साल कतर में रहता था।
अच्छा, विदेश में कहाँ पे? कतर में। अच्छा।
दस साल मैं कंटिन्यू वहाँ पर रहा।
हम्म।
थोड़ा मेरे साथ घटना हो गया तो मैं सोचा कि अब अपना फैमिली को देखना भी है और फैमिली के देखते हुए भी कुछ अपना बिजनेस स्टार्टअप करें।
हम्म। बिल्कुल।
तो आपके माध्यम से और सर के माध्यम से मैं वीडियो देखा, देख के सर का जो बात था उससे प्रेरित होके मैं सोचा कि पहले ट्रेनिंग लेते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
बिना ट्रेनिंग के कुछ काम नहीं कर सकता या बिना पढ़ाई के कुछ कर नहीं सकता आदमी।
हम्म हम्म।
तो मैं सोचा कि पहले ट्रेनिंग लेते हैं, तो सर के पास आए और ट्रेनिंग लिए। इनका ट्रेनिंग देने का स्टाइल और पढ़ाने का तरीका इतना अच्छा है कि आपको उसी टाइम आपके दिमाग में घुस जाता है कि क्या आप बता रहे हैं सर।
हम्म। हम्म।
और नोटबुक भी है, तो अगर फ्यूचर में कुछ मिस्टेक होगा तो उसको पलट के देख सकते हैं, लेकिन इतना अच्छा से पढ़ा दिए हैं वो दिमाग में सेट हो गया है।
हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल। जी। चलिए बहुत बढ़िया। तो आप बिजनेस को शुरू कीजिए सर।
जी।
अ, आपको बहुत बहुत शुभकामना। आपका क्या नाम हुआ सर?
Thank you, शुक्रिया।
मेरा नाम जॉन टुडू है।
अच्छा, कहाँ से हैं?
मैं झारखंड साहिबगंज साहिबगंज।
झारखंड से। आप सर अपना परिचय दें।
जी सर, कुणाल शर्मा नाम हुआ मेरा। मैं झारखंड से हूँ, मधुपुर सिटी का नाम हो गया, डिस्ट्रिक्ट हो गया देवघर।
अच्छा, ऐसे बाय प्रोफेशन क्या करते हैं?
जी। बाय प्रोफेशन अपना फूड प्रोसेसिंग का जो मशीन वगैरह बनती है वो बनाते हैं।
अच्छा, एंटरप्रेन्योर हैं।
जी।
अरे वाह, मशीनरी लाइन से हैं और अब आएंगे बकरी पालन ट्रेनिंग लेने के पीछे।
अब कुछ सोच रहे हैं कि जी कुछ सस्टेनेबल अपना कुछ बिजनेस करने का सोच रहे थे। मैं हूँ और मेरे एक मित्र हैं।
अच्छा अच्छा, दो आदमी आए हैं आप लोग।
जी, यहाँ पे अपने तो पहले तो क्या था कि कोई भी नॉलेज नहीं था इस लाइन में।
हाँ।
सुधीर सर के पास आए, वीडियो के द्वारा उनके बारे में पता चला, ठीक है। <clears throat> उनसे जो ट्रेनिंग ली है, अब लगता है कि हिम्मत होता है कि कम से कम चला सकते हैं, जिस हिसाब से उन्होंने सिखाया, सब कुछ कराया।
चलिए, सही बात है, पाँच दिन में बहुत ज़्यादा चीज़ों को, बहुत ज़्यादा जो परेशानियां आती हैं बकरी पालन में, खास खास चीज़ों, उस चीज़ों को बहुत अच्छे से डील करते हैं सर।
जी जी जी।
सर आपका नाम?
मेरा नाम सर मनोज कुमार है। हम पटना ज़िले से पटना से ही हैं।
जी, कहाँ से हैं? जी, पटना से ही हैं। आप सर?
मेरा नाम है फरहान अली, मैं गोपालगंज से हूँ।
गोपालगंज जिले से हैं।
जी जी।
अरे वाह, अभी बकरी पालन शुरू करना है या फिर कर चुके?
ना ना अभी शुरू करना है।
शुरू करना है।
आप ही के चैनल से सर का नंबर मिला, उसी के बाद से ट्रेनिंग के लिए आए।
अच्छा, ट्रेनिंग लिए। चलिए शुरू कीजिए तो मैं फिर आऊँगा। आप?
सर मेरा नाम मोहम्मद अहमद है, मैं यूपी आजमगढ़ से रहने वाला हूँ। मैं एक प्राइवेट जॉब करता हूँ, मुंबई में क्रेन चलाता हूँ, क्रेन ऑपरेटर हूँ।
अच्छा अच्छा अच्छा, छुट्टी लेके आए थे क्या?
हाँ, छुट्टी लेकर आया था क्योंकि प्राइवेट जॉब में क्या होता है कि थोड़ा घर का भी मसला रहता है तो आना जाना पड़ जाता है बार बार।
हम्म हम्म। जी जी जी।
इसके लिए यह सोचता हूँ कि घर पे रहूँगा तो अपना प्राइवेट परिवार के साथ भी रहूँगा और थोड़ा अपना बिजनेस भी हो जाएगा।
हम्म हम्म हम्म। जी।
तो सर जी का वीडियो देखा मैं मोबाइल पे तो अपने को बहुत पसंद आया। इनका जो पढ़ाने का तरीका एक्सपीरियंस है, अपने को दिल को बहुत भा गया, इसलिए इनके पास आया, ट्रेनिंग लिया और अभी ट्रेनिंग लेके फाइनल जा रहे हैं घर पे और इंशाअल्लाह स्टार्ट भी करेंगे।
जी। हम्म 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 हम्म। चलिए, बहुत बहुत शुभकामनाएं सर। आप?
मोहम्मद उबैदुल्ला, राजोपट्टी, सीतामढ़ी।
अच्छा, सीतामढ़ी से हैं।
सीतामढ़ी से हूँ।
अच्छा, तो आ, आपका फार्म है?
नहीं, फार्म नहीं है, मैं किराना दुकान चलाता था।
अच्छा।
हाँ, सर के वीडियो देख करके ही मैं इस तरह प्रभावित हुआ हूँ और फिर मैं ट्रेनिंग के लिए आ गया। उसके बाद जो है इंशाल्लाह बहुत जल्द जो है बकरी फार्म खोलने वाला हूँ।
और खोले तो बुलाए, हम लोगों को बुलाए, क्योंकि सुधीर सर की आदत ये भी है कि सिर्फ ट्रेनिंग आप यहाँ कर लिए और ऐसा नहीं कि नाता ख़त्म हो जाता है। अगर आप, बहुत सारे ऐसे वीडियोस हैं biharstory पे जिनके स्टार्टअप के किस्से, क्योंकि ये तो ट्रेनिंग की बात हो गई, अभी ये जब जाएंगे और शुरुआत करेंगे बिजनेस को तो उसका एक अलग स्ट्रेटजी होता है, वो स्ट्रेटजी ज़रूर दिखाने की कोशिश करते हैं। सर आपका नाम?
रोहित कुमार है, मैं पटना सिटी से हूँ।
बहुत कम उम्र है रोहित जी आपकी।
अभी इंटर का पढ़ाई कर रहे हैं।
अच्छा, तो कैसे करेंगे फिर बकरी पालन?
शुरू करेंगे, अभी ट्रेनिंग ले चुके हैं।
अच्छा, चलिए बहुत बढ़िया। आप?
मेरा नाम सुमित कुमार है, नालंदा जिला से कंगा ग्राम फिरोजा।
कंगा सराय से। आप सर?
नमस्कार, मेरा नाम अमरेश कुमार सिंह हुआ, देवघर जिला झारखंड से आए हुए हैं।
जी। जी।
बाय प्रोफेशन इंजीनियर हैं और कुछ व्यवसाय करने का सोच रहे थे, तो काफ़ी रिसर्च करने के बाद लगा कि बकरी पालन करना चाहिए।
अरे वाह। हम्म। जी।
तो कुछ दोस्तों वगैरह से डिस्कस किए तो वो लोग बोला कि नहीं, जो बकरी खरीद लो, चालू कर लो, करते करते सीख जाओगे।
हम्म। अच्छा।
लेकिन अंधेरे में तीर चलाने से तो कुछ होगा नहीं, तो सोचे क्या किया जाए, तो थोड़ा सर्च किए कि क्या किया जाए, तो सुधीर सर के बारे में पता चला, इनका वीडियो देखे, काफ़ी प्रभावित हुए।
हम्म हम्म। जी जी। जी।
सोचे एक बार ट्रेनिंग जाके लेते हैं, अगर ट्रेनिंग ले के करेंगे तो अंधेरे में तीर चलाने से तो लाख गुना अच्छा है।
हम्म हम्म। अच्छा है, बहुत बढ़िया डिसीजन
तो यही तो यही सोच के आए और अभी ट्रेनिंग लिए तो कॉन्फिडेंस लेवल एक लाख गुना बढ़ गया है।
<laughs> चलिए और जी।
पवन जी, इंजीनियर साहब से भी पूछिए कि हमारा जो ट्रेनिंग हुआ सिर्फ बकरी पालन के लिए था कि मार्केटिंग के साथ साथ कैसे अधिक से अधिक कमाएं उस पर भी फोकस था।
जी।
नहीं, सही बात बोल रहे हैं सर। जैसे मतलब कुछ लोग होते हैं कि बकरी पालन मतलब बकरी के लाइफ साइकिल में क्या क्या होता है, कैसे बच्चा देती है, ये एक चीज़ हो गया, ये तो सभी बताते हैं।
हम्म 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 हम्म। जी।
लेकिन सुधीर सर ने पैसा कमाने का तरीका सिखाया कि मतलब आप इसमें बकरी पालन के अलावा बोका से कैसे कमा सकते हैं, और भी बहुत सारी चीज़ बताया।
हम्म। हम्म हम्म।
जो लोग ट्रेनिंग में आएंगे वो ट्रेनिंग में ही सीखेंगे तो बढ़िया है, उसके बारे में विस्तार में यहाँ नहीं बताएंगे।
जी जी जी। हाँ हाँ बिल्कुल। ऐसे बताते भी रहते हैं सर, इनकी वीडियोस भी इस विषय पे बहुत सारी आई।
हाँ, तो सर ने बेसिकली ये सिखाया कि मतलब एक जो इंसान की सोच रहती है कि ऐसे ही कमाया जा सकता है, उस सोच के विपरीत सर ने बताया कि नहीं और भी बहुत सारे रास्ते हैं कमाने के।
हम्म। और यहीं पे डिफर कर जाता है सर का ट्रेनिंग पैकेज।
पवन जी, ये जो सोच आता है जो नया नया कैसे कमाएं, ये जो फील्ड वर्क करते हैं या रो, रोज रात दिन घुमा करते हैं, वहीं से नया नया आइडिया आता है।
जी।
और और बहुत सारे लोगों को अपने स्टूडेंट को उस फील्ड में भेजे भी हैं और लोग सफल भी हो रहे हैं।
जी। जी।
इसलिए हर एक बैच में वो सब आइडिया लोगों को हम बताते रहते हैं और ये सब अनुभव का then है। और इस पर एक चीज़ याद आ रहा है, सोनू जी का हम देखे थे फेसबुक पर कि पहचान जो बनाते हैं जूता रगड़ के, कुछ ऐसा कुछ लिखे थे, वो पहचान ओरिजिनल होता है।
हम्म।
और कुछ जो पहचान करते हैं जूता चाट के, तो आज कुछ लोग ऐसे भी आ गए हैं।
हम्म हम्म।
तो हमारा पहचान कैसे आया है, किसी छिपा हुआ नहीं, तो ये सारा चीज़ अपना अनुभव से आता है। तो वो सब चीज़ लोगों के बीच में शेयर करते हैं, कुछ लोग उस पर अमल करते हैं, वो आगे बढ़ते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
तो उम्मीद करते हैं कि इंजीनियर साहब काफ़ी कुछ उसको पकड़े हैं और उम्मीद करते हैं काफ़ी आगे जाएंगे।
जी। चलिए सर, आप बहुत इंटेलेक्चुअल पर्सनालिटी हैं और एक इंजीनियर जब goat farming में सक्सेस होता है तो एक अलग ही मैसेज जाता है समाज में, सोसाइटी में। और आपका नाम क्या?
हमारा नाम मोहम्मद तारिक अनवर हुआ।
जी, कहाँ से?
मैं अरवल डिस्ट्रिक्ट से हूँ और किंजर कुर्था रोड में हमारा एक गांव है धमौल, मैं वहीं से आया हूँ।
अरवल से। जी जी। चलिए बहुत बढ़िया। सर आपका नाम?
मैं पंकज कुमार समस्तीपुर डिस्ट्रिक्ट सिंघिया प्रखंड से हूँ।
अच्छा।
इस क्षेत्र में आए हैं सर का आपका वीडियो से कितने दिन से फॉलो कर रहे थे आपका, तो इच्छा हुआ कि सर से पहले ट्रेनिंग करके तब तो काम स्टार्ट किया जाए।
अच्छा। जी।
ये ट्रेनिंग में ये भी सिखाया गया कि सिर्फ ट्रेनिंग बकरी पालन ही नहीं, इससे आप तीन चार प्रकार का ऐसा है जो आप कमा सकते हैं।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
इससे आप जरूरी जरूरी है कमाना।
वो ज़्यादा ज़रूरी है ना सर, आखिर ट्रेनिंग लेके ही पंडित होके ही क्या करेंगे।
मैंने ट्रेनिंग में ट्रेनिंग मतलब है कि मैंने कितना रुपया आप कमा सकते हैं, ये चीज़ नॉलेज काफ़ी दिया गया हम लोग को।
जी। हम्म जी। जी। आप सर?
सर नमस्ते सर, मेरा नाम बाबूलाल है सर, मैं उत्तर प्रदेश का रहने वाला हूँ, सुल्तान सुल्तानपुर सर।
जी नमस्ते। जी कहाँ से आए? उत्तर प्रदेश से आए। उत्तर प्रदेश से कहाँ से? सुल्तानपुर से।
जी सर।
अच्छा, फार्मर हैं आप?
तो इनका वीडियो नहीं सर, फार्म नहीं हूँ, मैं किसान हूँ।
अच्छा।
पहली बार सोच रहा हूँ सर, दो तारीख को इनका वीडियो देखा यूट्यूब पे, तो सोचा कि कुछ करूँ मैं भी।
अच्छा। हम्म।
तो मैं अपनी पत्नी से सलाह लिया कि मैं कुछ करने वाला हूँ, तो उनको भी दिखाया, तो शायद इनका वीडियो पसंद आया, क्योंकि बहुत अनुभवी है ये कार्य करने के लिए।
हम्म। हम्म हम्म। जी।
उसके बाद जोकिंग भी थोड़ा करते हैं, तो जब मैं देखा तो फिर जी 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 फिर उसके बाद मैं इनके व्हाट्सएप पे मतलब गूगल पे पैसा डाला, तो अपना नाम नोट कराया।
हम्म। <laughs> मज़ेदार क्लासेस होती है इनकी। जी। हम्म। हम्म। जी जी।
उसके बाद यहाँ सत सत्रह तारीख को मैं यहाँ आ गया। <clears throat> जी, ज्वाइन किया।
हाँ।
बहुत पसंद आया, बहुत जानकारी मिली और सोच रहा जी सर?
ये पूरी जर्नी कैसी रही सर? ये जर्नी यात्रा कैसी रही?
बहुत पसंद साहब, बहुत पसंद, बहुत बहुत सर।
सेटिस्फाइड? चलिए बहुत बहुत शुक्रिया सर। और दोस्तों ये था सोनू नाज के एम के गोट फार्म से एक अपडेट, जहां पर ट्रेनिंग के अंतिम दिन जो है प्रैक्टिकल कराई जाती है और वो प्रैक्टिकल में सोनू जी का भी बहुत योगदान रहता है। सोनू जी अभी इस वक्त कैमरे पे हैं इसलिए उनका शक्ल नहीं दिखा पाएंगे, तो हालांकि उनकी बहुत सारी वीडियोस आती है, उनको भी आप सुनते हैं। तो चलिए जो हमारे मित्र नए हैं वो चैनल को आज जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे। मिलते हैं फिर अगले एपिसोड में किसी नए जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।